Hello friends, welcome to easyadmissions.org youtube channel. Aaj ka video paramedical council of India and paramedical courses ko lekye hai, तो चलो शुरू करते हैं। मुझे एक student ने comments Kiya Tha कि Sir, my diploma in operation theatre technology course kiya hu, अब मैं out of country में job करना चाहता हूँ, क्या मुझे paramedical council of India में registration करनी ज़रूरी है या नहीं? ये था उनका सवाल। तो मैंने सोचा कि ऐसा तो paramedical courses every year हज़ारों students करते हैं, उनमें से कुछ ना कुछ स्टूडेंट्स का सवाल भी यही होगा, तो क्यों ना मैं video बना दूं, इसलिए मैं इसका जवाब इस video में दे रहा हूं। पैरामेडिकल कोर्सेस जैसे dmlt, diploma in medical lab technology, optometry, physiotherapy, ultrasound, ECG, X-ray, operation theatre technician, emergency medical और dialysis, dark room assistants etcetera courses, ये सारे पैरामेडिकल स्ट्रीम में आते हैं और ये कोर्सेज बहुत ही वैल्यू होते हैं हॉस्पिटल फील्ड में। तो मैं ये बता दूं आपको कि भारत में ऐसा कोई paramedical council of India और central paramedical council of India आज तक भारत सरकार द्वारा नहीं बनाई गई है। वैसे तो हर अलग-अलग स्टेट में स्टेट गवर्नमेंट का पैरामेडिकल काउंसिल अवेलेबल है इस कोर्सेस को रजिस्ट्रेशन करने के लिए, जैसे UP medical faculty, Rajasthan paramedical council, Telangana paramedical council, Maharashtra paramedical council, Andhra Pradesh paramedical council, Karnataka paramedical council, Kerala paramedical board, Punjab paramedical board etcetera. तो जो भी स्टूडेंट पैरामेडिकल कोर्स करता है तो उसे उस स्टेट की paramedical council registration करवाना ज़रूरी होती है। यही रजिस्ट्रेशन आपको गवर्नमेंट जॉब्स, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट की हो या सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब्स, और एब्रॉड स्टडीज़, जैसे कि अगर आप बाहर देश में दुबई वगैरह में जॉब करना चाहते हैं तो वहाँ के लिए भी उन्हीं स्टेट का पैरामेडिकल registration आपको वैलिड होगा। तो ध्यान दीजिए, ऐसा कोई सेंट्रल पैरामेडिकल बोर्ड काउंसिल नहीं बनाया है गवर्नमेंट के द्वारा। इसको लेके आपको कोई भी डाउट हो तो हमें कमेंट में लिखिए, हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि आपके सवालों का जवाब जल्दी से जल्दी पहुंचाए। तो स्टूडेंट, यही था छोटा सा video. आशा करता हूं कि आपको इस video में आपका सवालों का जवाब मिल गया हो।
अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारे वीडियोस आपको मिलते रहे। जय हिंद।